तुम मरती हुई इस भीड में मैं राजगीर की तरफ अपना एक कदम बढ़ा चुका था लेकिन इस ट्रेन की हालत देखकर यही लग रहा था कि आने वाले पांच गंटे कुछ इसी तरह लटक कर गुजरने वाले वहीं बहुत से ऐसे लोग भी थे जो इतनी धक्का मुकी के बाद भी अपना ध्यान मोबाईल से नहीं हटा पा रहे तो इसी के साथ रात 12 बजे तक हम लोग राजगीर पहुँचे जहां खाने पिने और सोने की जगा की कमी के चलते मेरी रात एस्टेशन पर गुजरी जहां पोली थिन बिचा कर हमें सोना पड़ा और सुबा होते ही 30 रुपए इन्वेस्ट करके नहाध हो करके हम निकल गए राजगीर साफारी घुमने जहां पहुचकर 500 रुपईया का टिकट लेकर हमने देखा हिरंड अरे नहीं नहीं एक सेर भी था तो दो किन घंटे साफारी में गुजरनी के बाद और वहां का म्यूजियम और 3D सो देख हम वहां से निकल जाते हैं सांती स्टूप के लिए तो हमारी ये जर्मी कंटिन्यू रहेगी तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लोग में तब तब के लिए बाबाई